Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इंट्रो पूरा सुन लीजिएगा। तीन बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैंने आप लोगों से शेयर करनी है। सबसे पहली बात ये कि मैं कहीं पर भी Personal Readings नहीं कर रही हूँ, पेड रीडिंग्स मैं नहीं कर रही हूँ। मेरे नाम से आ, मेरी वीडियोस के नीचे कमेंट सेक्शन में बहुत से मैसेजेस आ रहे हैं फ़ेक आईडी से, जहाँ पर mystic world 1111 का नाम यूज़ करके, प्रोफाइल पिक्चर मेरी यूज़ करके ये कहा जा रहा है कि व्हाट्सएप करें और इस नंबर पर कांटेक्ट करें और पे करें और रीडिंग लें। सो ये फ़ेक है। मैंने आज पोस्ट भी डाली थी अपने चैनल पर। आप लोगों ने ऐसी किसी भी आईडी को रिपोर्ट करना है क्योंकि मैं कहीं पर भी Personal Readings नहीं कर रही हूँ। मैं नहीं करती हूँ, ना ही फ्री रीडिंग्स ना ही पेड रीडिंग्स। सो ये एक पहली बात बहुत इंपॉर्टेंट थी। दूसरी बात ये कि कभी कभार मेरी वीडियोस डिले हो जाती हैं, समटाइम्स इंटरनेट इशू हो जाता है, समटाइम्स मैं थोड़ा बिज़ी होती हूँ, ज़्यादातर इंटरनेट इशू होता है समटाइम्स, तो इस वजह से भी लेट हो जाती है। सो इस बात पर आप लोगों ने परेशान नहीं होना अगर वीडियो लेट हो जाए। और अगर मेरी वीडियो कभी ना आए, it means कि कोई प्रॉब्लम चल रहा है। ज़्यादातर अगर मैं बीमार हूँ तभी मेरी वीडियो नहीं आती, अदरवाइज़ वीडियो हर हाल में रोज़ अपलोड होती है और हमेशा नई वीडियो अपलोड होती है। कभी भी मेरे चैनल पर पुराना कंटेंट मैंने अपलोड नहीं किया है। ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात यह है कि आज hopefully Q and A video मैं अपलोड करूँगी। मैंने बहुत कोशिश की आप लोगों के जितने क्वेश्चंस मुझसे हो सके मैंने उसमें रख लिए हैं और आज होपफुली आप लोग रात में, I don't know आप कब ये वीडियो देख रहे हैं, बट आज के दिन रात में क्यू एंड ए वीडियो आ जाएगी। सो उसमें बहुत से लोगों के क्वेश्चंस का मैंने जवाब दिया है। सो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि पर्सनल क्वेश्चंस मैं नहीं ले रही, एक तो अपने लिए जो मेरे बारे में आप लोगों ने किए हुए हैं वो क्वेश्चंस, और दूसरा ये कि जो आप अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में पूछ रहे हैं, मैं जनरल क्वेश्चंस की बात कर रही हूँ जिसमें आप मैनिफेस्टेशन से रिलेटेड, टैरो से रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन है, law of attraction, law of assumption से रिलेटेड जो भी कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है अगर, टैरो क्या है, इस तरह के सवालात आप ज़रूर करें। पर्सनल मैं नहीं ले रही हूँ। सो तीसरा ये इम्पॉर्टेंट तीसरी बात थी जो मैंने आप लोगों से शेयर करनी थी। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रीडिंग, और इसके लिए मैंने कोई टॉपिक सेलेक्ट नहीं किया है। ये बिल्कुल timeless वीडियो है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, ये आप मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए, सेम जेंडर के लिए भी, मैरिड हैं नहीं हैं, सेपरेशन है, व्हाटएवर, ये रीडिंग सब लोगों के लिए ओपन है। और शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much, आप लोगों ने मुझे जितनी सपोर्ट दी, जितना प्यार दिया, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और हम देखेंगे ये कि स्पिरिट की तरफ से क्या हाईलाइट किया जाता है आपके कनेक्शन के हवाले से, आपके पर्सन के हवाले से जिनके साथ आप इन्वॉल्व हैं, जिनसे आप प्यार करते हैं। सो, सबसे पहले हम आपकी एनर्जी देखेंगे स्पेसिफिकली कि द व्यूअर, आप इस कनेक्शन में क्या फील कर रहे हैं, कहाँ पर है इस वक्त आपका ये कनेक्शन। सो सिक्स कार्ड्स मैं लूँगी, थ्री, फोर, फाइव एंड सिक्स, बल्कि आज हम एट कार्ड्स ले लेते हैं। सो, ये रीडिंग बिल्कुल ओपन है आज। लेट्स सी क्या आता है इस रीडिंग में, क्या हाईलाइट होता है। सबसे पहला कार्ड है हमारे पास मैरिज। सो मे बी आपके पर्सन ऑलरेडी मैरिड हैं या आप आम, आप शादी करना चाहते हैं, आपका अल्टीमेट गोल शादी है, कमिटमेंट है, रियल डील है। नेक्स्ट है हमारे पास प्रेयर्स। सो मे बी आप लोग बहुत इंतज़ार कर रहे हैं अपनी शादी का। मे बी कुछ लोग सिंगल हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं, बट आप लोग बहुत ज़्यादा दुआ कर रहे हैं अपने शादी के लिए, आपको बहुत इंतज़ार है कि आपकी शादी कब होगी। फिर है हमारे पास इनविटेशन। सो मे बी आप लोगों ने इनविटेशन लिस्ट रखी हुई है किस किस को आपने बुलाना है अपनी शादी में। नेक्स्ट इज़ स्टार्स। सो इसका मतलब ये है कि स्टार्स आपके लिए अलाइन हो रहे हैं, आपकी प्रेयर्स का जवाब आपको मिलने वाला है। आ, बहुत जल्दी शादी आपकी होने वाली है आई फील कुछ लोगों की। फिर है हमारे पास फैंटेसी। सो मे बी आपके जहन में बड़ी एक फैंटेसी है अपनी शादी को लेकर के ऐसा होगा, ये ड्रेस पहनना है, ऐसे करना है। फिर है हमारे पास फॉरगिवनेस। सो ये इंटरेस्टिंग मैसेज है। मे बी आपके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है अपने पार्टनर को माफ़ करना, या आप उन्हें माफ़ करना चाहते हैं बट आप ये कहते हैं कि वो माफ़ी मांगें तो सही, फिर आप उन्हें माफ़ कर देंगे। इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन स्टक है, लेकिन ये कनेक्शन आपका बहुत ज़्यादा मैजिकल है, बहुत ज़्यादा आप समझते हैं कि this is the love of your life और इसको आप खोना नहीं चाहते हैं, इसलिए आप बहुत ज़्यादा दुआ कर रहे हैं और आपकी ख्वाहिश ये है कि आपकी शादी इन्हीं से हो जो आपके जहन में आपके पर्सन हैं, और आप बहुत ज़्यादा फैंटेसाइज करते हैं इनको, बहुत ज़्यादा इनके बारे में आप सोचते हैं एंड ऑफ कोर्स दुआ करते हैं। आई ऑल्सो फील कि ये कनेक्शन आप लोगों का स्पिरिचुअल भी है, क्योंकि यहाँ पर मैजिकल का कार्ड भी आया है, मैजिकल भी है और स्पिरिचुअल भी है और डीप भी है। सो, इस कनेक्शन में बहुत ज़्यादा आपने ऐसे फील आपको होता है बटरफ्लाइज, हैप्पीनेस, एक्साइटमेंट जब वो आपसे कांटेक्ट करते हैं, जब आप उनसे मिलते हैं, बहुत एक्साइटमेंट होती है। और जब ये कनेक्शन स्टक होता है, जैसे अभी है, आप बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी में जाते हैं, बहुत ज़्यादा आप उनके बारे में सोचते हैं। सो राइट नाउ शायद आप लोगों की सिचुएशन रुकी हुई है, या तो आप सेपरेशन में हैं, और अगर नहीं भी हैं सेपरेशन में तो आई फील कि आप लोगों का कनेक्शन एक एक लेवल से आगे नहीं जा रहा है और आप चाहते हैं कि ये कनेक्शन अब आगे बढ़े। सो लेट्स सी, अब जो पर्सन आपके जहन में है वो आपके लिए कैसा फील करते हैं, आपके पर्सन की feelings आपके लिए क्या हैं, ओवरऑल क्या हाईलाइट होता है स्पिरिट की तरफ से। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। ओके, सो हमारे पास है एस ऑफ वॉन्ड्स। कुछ लोगों के लिए ये नया कनेक्शन हो सकता है। उनकी feelings, उनकी feelings. सो एक स्पार्क, एक्साइटमेंट, अगेन इनविटेशन भी हो सकता है, बड़ा एक्साइटेड इनविटेशन। मे बी ये इंसान आपको इनवाइट करेंगे कहीं पर, कम्युनिकेट करेंगे आपसे। कम्युनिकेशन से भी ज़्यादा I feel कि ये इनविटेशन है और बड़ी एक्साइटेड ऑफ़र है। मे बी डिनर के लिए बुलाएंगे, मूवी के लिए बुलाएंगे, कुछ कुछ है, ये इनविटेशन है। Next is wow, ace of cups. So ये बड़ी लविंग ऑफ़र है जो ये इंसान आपको देना चाहते हैं। ये एक फ्रेश न्यू बिगिनिंग है, नया स्टार्ट है कि ये इंसान आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। ये इंसान आपको अपना लव ऑफ़र करना चाहते हैं, अपनी feelings ऑफ़र करना चाहते हैं। मे बी ये आप अपोलोजाइज़ आपसे करना चाहते हैं अगर इन्होंने अभी तक नहीं किया था। सो ये इंसान बहुत ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्टेड हैं, बहुत ज़्यादा आपके लिए इनके दिल में प्यार है। फिर है हमारे पास seven of wands. So I feel कि ये इंसान इस कनेक्शन के लिए फ़ाइट करना चाहते हैं, ये इंसान गिव अप नहीं करना चाहते हैं आपके ऊपर। I also feel कि एक पॉइंट पर इन्होंने आपको भुलाने की कोशिश की बट हो नहीं पाया। वाओ, द स्टार और फिर स्टार्स। अभी हम स्टार साइंस भी डिस्कस करेंगे। उनकी feelings हमारे पास है जस्टिस कार्ड। सो लीब्रा भी हो सकता है, कोई एक्वेरियस भी हो सकता है, Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius. So collective readings में सारे स्टार साइंस होते हैं। मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस आप एनर्जी पर फोकस किया करें। अगर एनर्जी आपसे मैच हो तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, किसी के लिए मुझे ये भी फील हो रहा है कि जैसे आपके पर्सन ने बहुत टाइम लगाया है कन्फेस करने में, अपनी feelings बताने में, और फाइनली वो अपना लव आपसे कन्फेस करने वाले हैं। ये इंसान पीस बनाने वाले हैं आपके साथ, सुलह करना चाहते हैं, रेकन्सिलिएशन बहुत करीब है। I feel ये इंसान अब आपसे फ़ाइट नहीं करना चाहते। मे बी ये इंसान किसी डिवोर्स से गुज़र रहे हैं या कोई लीगल इशू है, कोई पैसों का इशू है, कोई ज़मीन का इशू हो सकता है जिससे ये गुज़र रहे हैं। एंड फाइनली I feel कि वो उस इशू में से निकलने वाले हैं और इस वजह से ये इंसान आपको अप्रोच करेंगे। अब ये स्पेसिफिक मैसेज था, सबके लिए नहीं था। फिर है हमारे पास द वर्ल्ड। सो कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है, but I feel with this, with this world card और फिर द स्टार को इसने क्लैरिफाई किया है।
मुझे लग रहा है कि जो आप दोनों के दरमियान गैप आ गया था वो गैप अब ख़त्म होने वाला है। आपके पर्सन रेडी हैं आप दोनों के दरमियान डिस्टेंस को ख़त्म करने के लिए। ये इंसान रेडी हैं आपकी तरफ ट्रैवल करने के लिए, आपसे सुलह करने के लिए, इस कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए रेडी हैं। आई डू सी कि ये इंसान अभी भी बिल्कुल उस लेवल पर नहीं है, यानी शादी के लिए ये इंसान शायद अभी भी रेडी नहीं, लेकिन ये इंसान आपके लिए फ़ाइट करने के लिए रेडी हैं। एंड I feel कि ये इंसान फ़ाइट करेंगे आपके लिए। ये नहीं जानते कि आगे रोड के क्या है, आगे क्या होने वाला है, बट जो पॉजिटिव चीज़ है इस कनेक्शन में वो ये है कि ये इंसान रेडी है फ़ाइट करने के लिए। ये इंसान अपनी feelings कन्फेस करने के लिए रेडी हैं। ये इंसान आपके साथ हील होने के लिए रेडी हैं, इस कनेक्शन को हील करने के लिए रेडी हैं। और ये इंसान बहुत होपफुल हैं आप लोगों के इस कनेक्शन को लेकर। मे बी उन्होंने बहुत देर लगा दी, मे बी आप बहुत देर से उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि वो कोई एक्शन लें, उनकी तरफ से कोई मूवमेंट हो। सो फाइनली वो मूवमेंट होने वाली है। Wow, bottom of the deck पर आप देखिए हमारे पास है ace of pentacles. So I feel कि फाइनली ये they will make a move. Finally ये इंसान आपको एक नया स्टार्ट ऑफर करेंगे। फाइनली ये इंसान आपको एक बड़ी स्टेबल ऑफर देने वाले हैं जिसमें आपको सिक्योर महसूस होगा, जिसमें आपको ये महसूस होगा कि येस ये एक रियल ऑफ़र है। मे बी ये कनेक्शन रियल होने वाला है। मे बी आप लोग पहले सिर्फ फ्रेंड्स थे या बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं ले रहे थे ये इंसान आपको इस कनेक्शन को, एंड फाइनली उन्होंने सीरियस लेना शुरू कर दिया है इस कनेक्शन को। So this is very positive. यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लीजिए। सो लेट्स सी कि ये इंसान और क्या फील कर रहे हैं, ये क्या करने वाले हैं। स्पिरिट हाईलाइट कीजिएगा। ये इंसान अब आगे और क्या करने वाले हैं, इनकी तरफ से क्या एक्शन होने वाला है, ये क्या सोच रहे हैं, क्या प्लान कर रहे हैं। स्पिरिट डिवाइन मैसेज दीजिएगा, क्या प्लान कर रहे हैं, क्या होने वाला है आगे। सो, हमारे पास है अबंडेंस। सो ये इंसान ये फील करते हैं कि इनकी अबंडेंस, इनकी हैप्पीनेस आपके साथ है, आपसे जुड़ी हुई है। इनको ये भी फील होता है कि आपका इनकी ज़िंदगी में आना बहुत अच्छा था, इनके लिए बहुत लकी रहा आपका इनकी ज़िंदगी में आना। मे बी आप जब इनकी ज़िंदगी में आए तो इन्हें बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ मिली। मे बी इन्होंने आपसे ये कहा कि आपका मेरी ज़िंदगी में आना बड़ा मेरे लिए लकी साबित हुआ है। फिर है हमारे पास आइसोलेशन। सो आई फील कि जैसे उन्होंने इस अबंडेंस को, इस हैप्पीनेस को आइसोलेट किया, उन्होंने आपके साथ इस अपॉर्चुनिटी को मिस किया एक टाइम पर, और उन्हें अब रियलाइज़ हो रहा है कि वो आइसोलेट नहीं करना चाहते, वो इस अबंडेंस को, इस हैप्पीनेस को, इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना चाहते। आपके साथ जो उन्होंने फील किया, जो आपके साथ पोटेंशियल है, उसे अबैंडन नहीं करना चाहते, उसे छोड़ना नहीं चाहते, उसे एक्सप्लोर करना चाहते हैं। अगर आप लोग इस वक्त साथ नहीं हैं, ये इंसान काफ़ी आपकी कमी को मिस कर रहे हैं और बड़ा अकेला फील कर रहे हैं।
सो लेट्स सी वो आगे क्या करने वाले हैं। हमारे पास है परसिवेरेंस। वाओ, सो ये इंसान आपको परस्यू करने वाले हैं, बड़ा लिटरल है। ये इंसान आपको कॉल टेक्स्ट करेंगे, जैसे भी हो सके आपको मनाएंगे, आपको अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं। फिर हमारे पास विजडम। सो आई फील कि काफ़ी हम्बल हो गए हैं, अगर तो आप लोगों की सेपरेशन है, अगर नहीं भी हुई है, ये इंसान बहुत ज़्यादा, आप यूँ कह लीजिए कि इन्होंने ग्रो किया है और आप लोगों के साथ इस कनेक्शन को, ये इसके बारे में बहुत वाइजली सोच रहे हैं। मे बी वो स्पिरिचुअली भी अंडरस्टैंड करना शुरू हो गए हैं इस कनेक्शन को, यानी वो ये फील कर रहे हैं कि ये कनेक्शन स्पिरिचुअल भी है। सो ये इंसान काफ़ी इनके अंदर, आप यूँ कह लीजिए कि इन्होंने अंडरस्टैंडिंग इनके अंदर डेवलप हुई है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा डीपली इन्होंने सोचना शुरू किया है आपके कनेक्शन के बारे में और सीरियस लेना शुरू कर दिया है इस कनेक्शन को। सो ये इंसान सीरियसली और बड़े वाइज अंदाज में, बड़े अच्छे अंदाज में आपको परस्यू करेंगे और ये इंसान यही सोच रहे हैं इस वक्त, यही प्लान कर रहे हैं। हमारे पास है टू द सी, इसका नंबर सेवन है। सो ये इंसान ऐसे फील करते हैं कि जैसे आप इनसे बिलोंग करते हैं और ये आपसे बिलोंग करते हैं, और इसीलिए उन्हें फील होता है कि आपसे कनेक्ट करना उनका बहुत ज़रूरी है। They really need you in their life. फिर है हमारे पास never ending story, number thirty seven. So maybe इनके जहन में कुछ लिमिटिंग बिलीफ्स थे when it comes to love. Maybe वो ये फील करते थे कि it's a never ending story, कि उनकी ज़िंदगी में आ, जो भी आता है उन्हें हर्ट करता है, ये रिलेशनशिप्स काम नहीं करते हैं, रिलेशनशिप्स, लव, ये सारी चीज़ें बेकार हैं। बट आई फील कि जैसे उनको ये रियलाइज़ हुआ है कि आपके साथ कुछ डिफरेंट है, आपके साथ जो एक अटैचमेंट है उन्हें और आपके साथ जो उन्होंने फ़ील किया वो यूनिक है, वो और कनेक्शंस की तरह का नहीं है। एंड आई ऑल्सो फील कि जो आपके साथ उनका साइकिल चला, जो शायद ऑन एंड ऑफ था, जिसमें शायद बहुत स्ट्रगल थी, बड़ी बहुत ज़्यादा मुश्किल था, जो ख़त्म नहीं होने हो रहा था साइकिल, वो ख़त्म हो गया है। और ये इंसान ये सोच रहे हैं कि अब आपके साथ पुरानी चीज़ें रिपीट नहीं करना चाहते, वो चेंज होना चाहते हैं, बेहतर तरीके से आपके सामने शो होना चाहते हैं, अपीयर होना चाहते हैं। सो ये इंसान पुरानी गलतियों को दोहराना नहीं चाहते हैं, मुझे ये महसूस हो रहा है। और ये इंसान चेंज हुए हैं, इनमें विजडम आई है, ग्रो किया है इन्होंने। सो फिर है हमारे पास केओस एंड कन्फ्लिक्ट, इसका नंबर है thirty three. So I definitely feel कि ये इंसान आपके साथ लड़ना नहीं चाहते, ये इंसान आपकी ज़िंदगी में ड्रामा क्रिएट नहीं करना चाहते। मे बी इनकी वजह से आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आई, बहुत ज़्यादा ड्रामा आया, मे बी आपके अपने दिमाग में बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट आया इनके आपकी ज़िंदगी में आने के बाद, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल रही, बहुत ज़्यादा ये कनेक्शन आपके लिए चैलेंजिंग रहा।
और ये चीज़ इनको महसूस हो रही है। ये आपके लिए इसको चैलेंजिंग कभी नहीं बनाना चाहते थे इस कनेक्शन को, और ये इस कनेक्शन को आसान रखना चाहते थे, लेकिन इनसे हो नहीं पाया। लेकिन अब ये ये सोच रहे हैं कि अब वो इस कनेक्शन को डिफरेंटली हैंडल करेंगे। जो गलतियाँ उन्होंने पहले की अब वो अपनी गलतियों को रिपीट नहीं करेंगे। Clean it up. Yes, number 21 है इसका। सो इससे बड़ा क्लियर हो गया है और हमारे पास स्पिरिट की तरफ से कि ये इंसान जो भी इन्होंने मेस क्रिएट किया उसे क्लियर करना चाहते हैं, चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। They want to make things right between you and them. So वो ठीक करना चाहते हैं, उन्होंने जो भी गलत किया उस सबको ठीक करना चाहते हैं वो। सो ये इंसान मुझे बिल्कुल रेडी नज़र आ रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए, इस कनेक्शन को रिपेयर करने के लिए, मेंड करने के लिए। और ये टोटली आपका डिसीजन है कि आपने उन्हें अपनाना है या नहीं। सो हमारे पास आ गया है फिफ्थ चाक्रा का card which is throat chakra, और इसका नंबर है 39। सो ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं। मे बी ये इंसान बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं थे, काफ़ी कम्युनिकेशन के प्रॉब्लम्स आप लोगों में रहे हैं, क्लियरली कम्युनिकेट उन्होंने कभी नहीं किया आपसे। सो फाइनली ये इंसान अपने अपने आप को ओपन करने लगे हैं आपके सामने। ये इंसान आप अब ओपन अप होना चाहते हैं, हर लिहाज से ट्रांसपेरेंट होना चाहते हैं, वो आपके साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं क्लियरली आपसे। ओके, दो कार्ड्स आ गए हमारे पास। हमारे पास है फोर्थ चाक्रा जो कि हार्ट चाक्रा है, और फिर हमारे पास सेवेंथ चाक्रा, और ये है क्राउन चाक्रा। इसका नंबर 41 है और इसका 38 है। सो तीन चाक्राज आ गए हैं हमारे पास। मे बी आपके पर्सन इस वक्त बहुत कोशिश कर रहे हैं ख़ुद को बैलेंस करने की। सो ये इंसान अपने कम्युनिकेशन के ऊपर भी फोकस कर रहे हैं, अपने दिल के ऊपर भी और दिमाग के ऊपर भी। I feel कि ये इंसान बहुत ज़्यादा इन्होंने स्पिरिचुअली ग्रो किया है, बहुत ज़्यादा हील किया है इन्होंने अपने आप को, अपने दिल को, और ये इस कनेक्शन को भी हील करना चाहते हैं। सो ये हार्ट चाक्रा है। सो I feel कि ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा हील होने वाला है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने वाला है, और ये इंसान बहुत डीपली सोच रहे हैं, अपनी हायर सेल्फ से कनेक्ट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। सो बड़ी पॉजिटिव चेंजेस आ रही हैं इनके अंदर। और फिर है हमारे पास the temple path number 12। So ये आ, एक और बहुत ज़्यादा हमारे पास कंफर्मेशन आ गई है स्पिरिट की तरफ से कि ये आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं और इस कनेक्शन को स्पिरिचुअल लेंस कह लीजिए या यूँ कह लीजिए कि इस कनेक्शन के स्पिरिचुअल एस्पेक्ट को रिकग्नाइज़ कर रहे हैं। और शायद उन्होंने ये करने में बहुत देर लगाई है।
और शायद टाइम ज़रूरी था ये उनको रियलाइज़ करवाने के लिए, क्योंकि समटाइम्स लोग ये समझते हैं कि यहाँ पर कुछ स्पेशल नहीं है और फिर वो छोड़ देते हैं उस चीज़ को। बट कुछ अरसा गुजरने के बाद उन्हें रियलाइज़ होता है कि ये चीज़ तो मेरे दिल से निकल ही नहीं रही। सो इट मीन्स कि यहाँ पर कुछ यूनिक है, कुछ स्पेशल है। और इसी तरह आपके पर्सन के साथ शायद हुआ है, उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि वो आपको अपने माइंड से, अपने दिल से निकाल नहीं पा रहे और वो आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। सो ये कनेक्शन स्पिरिचुअल है, वो आपसे कनेक्टेड फील करते हैं स्टिल। फिर है हमारे पास you deserve love. So this is my favourite card, you are lovable. So ये इंसान डेफिनेटली ये फील करते हैं आपके लिए कि आप बहुत लवेबल हैं और आप बहुत सारा प्यार डिज़र्व करते हैं। Next is wedding. Wow, so यहाँ पे मैरिज का कार्ड आया, यहाँ पे वेडिंग का आ गया। इसका ये मतलब भी हो सकता है कि आपके पर्सन ऑलरेडी मैरिड हैं या आप, बट इसका ये मतलब भी है कि ये इंसान आपसे शादी करना चाहते हैं। बिल्कुल वो रेडी तो नहीं है अभी, बट वो करना चाहते हैं। सो मैंने जैसा आपसे ये कहा कि ये इंसान इस कनेक्शन के लिए फ़ाइट करने के लिए रेडी हैं, एफर्ट करने के लिए रेडी दिखाई दे रहे हैं। और आपके पर्सन का भी अल्टीमेट गोल यही है कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं। वाओ, रेकन्सिलिएशन। सो फाइनली आपके पर्सन रेडी हैं रेकन्सिलिएशन के लिए। ये इंसान किसी भी वक्त रीच आउट कर सकते हैं, किसी भी वक्त आपसे कम्युनिकेट करेंगे, आपसे रेकन्सिलिएशन का कहेंगे। Someone from your past is returning to your life. So ये आपके एक्स हो सकते हैं जिनसे आपकी अलहदगी हो गई और ये आपसे माफ़ी मांगेंगे, ये आपसे एक और चांस मांगेंगे। फिर है हमारे पास एक्सप्रेस योर लव। सो ये ऐसा कनेक्शन भी हो सकता है जहाँ पर कन्फेशन नहीं हुआ और वहाँ पर कन्फेशन होने लगा है। सो ये इंसान अपनी feelings आपसे बहुत जल्दी एक्सप्रेस करने वाले हैं, आपको बताने वाले हैं कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं और वो आपसे दूर नहीं जाना चाहते हैं। उन्होंने कोशिश की है आपसे दूर रहने की, बट उनसे हो नहीं पाया है और वो फिर से आपके साथ रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। सो ये इंसान बिल्कुल रेडी दिखाई दे रहे हैं। सो ये सारे कार्ड्स मैं ठीक कर लूँ। ओके, सो लेट्स सी कि ये इंसान और क्या सोच रहे हैं, क्या प्लान कर रहे हैं। हमारे पास है take time to breathe out. So I feel क्या इन्होंने टाइम ले लिया है ऑलरेडी, काफ़ी टाइम लिया है इन्होंने हील होने का और काफ़ी हद तक इन्होंने हील कर लिया है, क्योंकि हमारे पास हार्ट चाक्रा का कार्ड भी आया, इन्होंने काफ़ी अपने आप को हील कर लिया है। और आई ऑल्सो फील कि ये इंसान थोड़ा सा टाइम थोड़ा एग्जॉस्ट हो गए थे, इस वजह से भी इन्हें चा-, चाहिए था अपने लिए रिलैक्सेशन के लिए, वो टाइम भी इन्होंने ले लिया है। और फिर हमारे पास एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक बहुत पावरफुल चेंज, और मे बी आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं अभी, लेकिन ये, ये चेंज आ रहा है। ये बहुत पावरफुल चेंज है आपके लिए और आप हैरान भी होंगे डेफिनेटली, क्योंकि शायद आप बिल्कुल ये सोच रहे हैं कि शायद ये इंसान अब कभी कोई एक्शन नहीं लेंगे या एक्सप्रेस नहीं करेंगे, बट ये करेंगे। हमारे पास है your commitment is being tested. So maybe ये आप लोगों का एक टेस्ट था, um, कि आप कितने स्ट्रांग रहते हैं, फेथ रखते हैं या नहीं। मे बी, uh, इस कनेक्शन में आप लोगों के लिए कोई टेस्ट था, आपको पता होगा कि वो क्या टेस्ट है। मे बी आपके पेशेंस का टेस्ट था। और, उम, ये मुझे ये भी फील हो रहा है कि जैसे आप इस टेस्ट में कामयाब हो गए हैं, जैसे आप पास हो गए हैं इस टेस्ट में, और फाइनली अब आपको रिज़ल्ट मिलने वाला है इस पावरफुल चेंज के थ्रू। और ये चेंज, अ, बहुत बड़ा होगा और बहुत हैप्पी चेंज है ये, आई फील। सो एक और कार्ड हम ले लेते हैं। नो कार्ड मैं इंटुइटिवली निकालूंगी। ओके, अब ये आ ही गया, अब हम इसको रख लेते हैं। सो, हमारे पास है the end of a tough cycle approaches. Yes, आप लोगों ने जो भी प्रॉब्लम्स फेस करने थे इस कनेक्शन में वो अब ख़त्म हो गए हैं। अब एक नया साइकिल शुरू होने वाला है आपका आपके पार्टनर के साथ। और ये जो भी प्रॉब्लम्स थी, ये जो भी एक टफ एनर्जी थी, जो भी आ, ये चैलेंजेस थे, I feel के फाइनली अब ये ख़त्म हो रहे हैं और बिल्कुल एक फ्रेश स्टार्ट, एक नया स्टार्ट आपका आपके पर्सन के साथ शुरू होने वाला है। सो, बहुत ही पॉजिटिव रीडिंग है ये। Let's see आपके लिए कोई गाइडेंस। हमारे पास है नो। सो मे बी आप ये सोच रहे हैं कि आपको एफर्ट ज़्यादा और करनी चाहिए या आपको इनिशिएट करना चाहिए। ये कार्ड जब भी आता है मैं हमेशा मुझे ये फील होता है। सो, आपने इनिशिएट नहीं करना है, नो, आप अपने पर्सन को करने दीजिए और वो कर रहे हैं, वो करेंगे बहुत जल्द। इनकी तरफ से आ, आपको ऑफ़र आएगी, ये फाइट करना चाहते हैं इस कनेक्शन के लिए, वो डेफिनेटली करेंगे। I also feel कि ये जो नो है इसका मतलब ये है कि now is not the right time. So maybe आप कुछ सोच रहे हैं, मे बी आप शादी का सोच रहे हैं, बट आपसे ही कहा जा रहा है कि now is not the right time, थोड़ा सा थोड़ा सा टाइम लें। फिर है हमारे पास big happy changes. So now is not the right time, but in near future बहुत हैप्पी चेंजेस आप लोगों की ज़िंदगी में आ रहे हैं, बहुत बहुत हैप्पी चेंजेस, और आप भूल जाएंगे इस वक्त को। ये बहुत आपका दुखी वक्त था, मे बी बहुत डिफ़िकल्ट था आपके लिए, लेकिन आप इस वक्त को भूल जाएंगे जब ये बिग बिग हैप्पी चेंजेस आपकी ज़िंदगी में आएंगे और ये पावरफुल चेंज आपकी ज़िंदगी में आएगा और इस कनेक्शन में आएगा, तो आप इस वक्त को भूल जाएंगे। सो कोशिश करें कि आप अभी इस बात को भूलें कि आपकी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम है। कोशिश करें खुश रहने की, कोशिश करें उन चीज़ों पर फोकस करें जो आपको खुशी देती हैं, उन चीज़ों पर फोकस ना करें जो आपके पास अभी नहीं है, वरना इस तरह आपके लिए जीना मुश्किल हो जाएगा, you know. सो कोशिश करें कि जो अच्छी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आज तक हुई हैं, जो ऐसी चीज़ें जिनके लिए आपने दुआ की थी कई साल पहले और अभी आपके पास हैं, आप उसके लिए ग्रेटफुल हों, ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करते रहा करें और आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मिरेकल्स होंगे। सो, um, अगर हम बात करें आपके इस कनेक्शन की, यहाँ पर तो बहुत पॉजिटिविटी है, बहुत पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं और ये इंसान मुझे बिल्कुल रेडी दिखाई दे रहे हैं। किसी भी लम्हे ये आपसे कम्युनिकेट करेंगे, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी भी वक्त उनकी कॉल, उनका टेक्स्ट आ सकता है, इनविटेशन आ सकता है उनकी तरफ से। सो ये आप लोगों की आज की रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.